हेलो दोस्तों, क्या हाल है। आज का इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, अगर आप Realme 8s 5G use करते तो आपके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज है। मार्च मंथ का जो अपडेट है आपको रोल आउट कर दिया गया। इस वीडियो में आपको फुल जानकारी देने वाला हूँ, वीडियो को एंड तक बने रहे, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब चलिए मैं बात कर लेता हूँ, अगर आप Realme 8s 5G use करते तो आपके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज है। Realme UI 4.0 का जो अपडेट है, Android 13 का जो अपडेट है रोल आउट कर दिया गया है। दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ ये ऑफिशियल वर्जन देखने को मिला है, ये अपडेट सभी डिवाइसेस में देखने को मिलेंगे Realme UI 4.0 का। अगर आप Realme 8s 5G use करते तो आपके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज है। Realme UI 4.0 का अपडेट करने के बाद आपको कौन सा वर्जन देखने को मिल जाएगा, चलिए मैं बता देता हूँ। आपका लेटेस्ट वर्जन देखने को मिल जाएगा F.03 का आपको लेटेस्ट वर्जन देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको पहले से Realme UI 4.0 का अपडेट देखने को नहीं मिला है, बीटा अपडेट देखने को नहीं मिला है दोस्तों, आपके पास रिक्वायर रेट वर्जन होना चाहिए 11.c.06 का रिक्वायर रेट वर्जन होना चाहिए, 11.c.07 का रिक्वायर रेट वर्जन होना चाहिए, तभी आपको ये Stable Update देखने को मिलेंगे। अगर आपको पहले से Realme UI 4.0 का बीटा अपडेट देखने को नहीं मिला है, अगर आपको बीटा अपडेट देखने को मिल चुका है तो दोस्तों आपको Stable Update देखने को मिल चुका है, आप जाकर सॉफ्टवेयर अपडेट में जाकर चेकआउट कर सकते हो। अब चलिए हम बात कर लेता हूँ कि इस अपडेट के करने के बाद आपको क्या-क्या फीचर देखने को मिल जाएंगे। चलिए हम बात कर लेता हूँ कि Realme UI 4.0 का अपडेट करने के बाद आपको क्या-क्या फीचर देखने को मिल जाएंगे। फीचर की बात करें दोस्तों, आपको स्क्रीन पे होल्ड करके रखना है। होल्ड करने के बाद दोस्तों आपको Realme UI 4.0 में आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको ज़्यादा कुछ चेंज देखने को नहीं मिलेगा। और वॉलपेपर में क्लिक करते हो दोस्तों आपको कुछ नया नया वॉलपेपर देखने को मिल जाएगा। आइकॉन पर जैसे आप क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको नया फीचर देखने को मिलेगा। नया फीचर क्या देखने को मिलेगा चलिए हम बता देता हूँ। यहाँ पे आपको कस्टम पे क्लिक करना है। कस्टम पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से नीचे स्लाइड करते जाना है। यहाँ पे आपको एक नया फीचर देखने को मिलेगा, मैच वॉलपेपर कलर्स का, आपको इसे ऑन कर देना है। जैसे ही इसे ऑन करते हैं यहाँ पे जो एप्लीकेशन है आपका ब्लैक एंड व्हाइट में हो जाएगा। चलिए मैं आप फटाफट से अप्लाई कर लेता हूँ। अप्लाई होने के बाद दोस्तों हमारा जो जितना भी एप्लीकेशन है ब्लैक एंड व्हाइट हो चुका है। कुछ कुछ जो एप्लीकेशन है हो सकता है कि आपको Stable Update करने के बाद ये फिक्स हो जाएगा, नहीं तो दोस्तों नेक्स्ट सॉफ्टवेयर अपडेट में आपको फिक्स किया जाएगा। कुछ कुछ एप्लीकेशन जो छूट चुका है, बाकी एप्लीकेशन दोस्तों ब्लैक एंड व्हाइट हो चुका है, काफ़ी सही लग रहा है। ये फीचर आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। नेक्स्ट फीचर आपको देखने को मिल जाएगा Realme UI 4.0 में नोटिफिकेशन बार को लेकर। नोटिफिकेशन बार का लुक दोस्तों आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा, देख सकते हैं Realme UI 4.0 में नोटिफिकेशन बार दोस्तों आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा। अगर नोटिफिकेशन बार का लुक चेंज करना चाहते हैं तो कैसे कर पाओगे चलिए मैं बता देता हूँ। इसके लिए दोस्तों आपको फाइल ओपन कर लेना है। मोबाइल का जो फाइल है आप ओपन कर लेना है। फाइल को जैसे मैं ओपन करता हूँ, ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ से ऑडियो को मैं प्ले कर लेता हूँ। यहाँ से ऑडियो को जैसे हम प्ले कर दे, यहाँ से इसके बाद क्लोज कर देते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि नोटिफिकेशन बार का लुक चेंज हो चुका है, काफ़ी सही लग रहा है। म्यूजिक का जो ऑप्शन आया है इस पर टेक करोगे दोस्तों आपको इस तरह से ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और नोटिफिकेशन बार का लुक दोस्तों बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। आपको कैसा लग रहा है आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अब फीचर की बात करें दोस्तों, यहाँ पे थ्री डॉट पे जैसे आप क्लिक करते हो, थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एडिट का ऑप्शन देखने को मिला है। एडिट पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे प्लस माइनस का ऑप्शन देखने को मिला है। पहले क्या था दोस्तों कि आपको होल्ड करके ऊपर लेके जाना पड़ता था, अब वो करने की जरूरत नहीं है। आपको प्लस करोगे तो ये ऊपर आ जाएगा, यहाँ से माइनस करोगे ये नीचे आ जाएगा। ये फीचर देखने को मिला है Realme UI 4.0 में। ये फीचर आपको कैसा लगा दोस्तों, नोटिफिकेशन बार आपको कैसा लगा, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। नेक्स्ट फीचर आपको देखने को मिल जाएगा Realme UI 4.0 में। सेटिंग में आपको ओपन कर लेना है। सेटिंग आपको ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से देख सकते हैं इसका लुक दोस्तों आपको थोड़ा सा चेंज देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो डिजाइन जो देख रहे हैं आइकन का, उसका लुक दोस्तों थोड़ा चेंज देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों हर सेटिंग का अलग अलग आपको बॉर्डर देखने को मिला है, काफ़ी सही लग रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पे जैसे आप क्लिक करते हो इसका लुक दोस्तों आपको इस तरह से देखने को मिलेगा। इसमें ज़्यादा कुछ चेंज देखने को नहीं मिला है, थोड़ा सा चेंज देखने को मिला है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे आपको स्लाइड करते जाना है, यहाँ पे बैटरी का ऑप्शन देखने को मिलेगा। बैटरी पे आप जैसे क्लिक करते हैं इसका भी लुक दोस्तों आपको चेंज देखने को मिला है। Realme UI 3.0 से बेहतर लग रहा है Realme UI 4.0 का बैटरी में दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हर सेटिंग का अलग अलग आपको बॉर्डर देखने को मिला है, इसमें ज़्यादा कुछ फीचर देखने को नहीं मिला है सेटिंग में। नेक्स्ट फीचर आपको देखने को मिल जाएगा फ़ोन मैनेजर एप्लीकेशन को लेकर। फ़ोन मैनेजर आपको एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। फ़ोन मैनेजर एप्लीकेशन को जैसे ही आप ओपन करते Realme UI 4.0 में इसका लुक दोस्तों आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा। Realme UI 3.0 से बेहतर लग रहा है Realme UI 4.0 का फ़ोन मैनेजर। आपको कैसा लग रहा है आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। फ़ोन मैनेजर का लुक दोस्तों बिल्कुल चेंज देखने को मिलेगा, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है फ़ोन मैनेजर एप्लीकेशन। आपको कैसा लग रहा है आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। फीचर आपको देखने को मिल जाएगा स्मार्ट साइड बार को लेकर। स्मार्ट साइड बार को हम ओपन कर लेते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं स्मार्ट साइड बार का लुक दोस्तों आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा। Realme UI 4.0 में इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा, काफ़ी सही लग रहा है, ज़्यादा कुछ चेंज देखने को नहीं मिला है। बट दोस्तों एक नया फीचर आपको देखने को मिला है। एडिट पे जैसे आप क्लिक करते हो, एडिट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे प्लस माइनस का ऑप्शन देखने को मिला है। यहाँ माइनस करोगे तो ये हट जाएगा, यहाँ से प्लस करोगे तो ये यहाँ पर आ जाएगा। यह फीचर आपको देखने को मिला है Realme UI 4.0 में स्मार्ट साइड बार में। यह फीचर आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। फीचर आपको देखने को मिल जाएगा चार्जिंग एनिमेशन को लेकर। Realme UI 4.0 में चार्जिंग एनिमेशन दोस्तों बिल्कुल चेंज देखने को मिलेगा। Realme UI 3.0 से बेहतर लग रहा है Realme UI 4.0 का चार्जिंग एनिमेशन। Realme UI 4.0 का चार्जिंग एनिमेशन दोस्तों बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। आपको कैसा लग रहा है ये आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आपको पता चल चुका है कि Realme 8s 5G में Realme UI 4.0 का अपडेट करने के बाद आपको क्या-क्या चेंज देखने को मिलेगा। जो इंपॉर्टेंट फीचर था मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करके बताएं दोस्तों वीडियो कैसा लगा। अगर आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। बहुत सारे भाई ने मुझे कमेंट करके पूछा था भाई आपका नाम क्या है। दोस्तों मेरा नाम है अलाउद्दीन। अगर आपने हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे। सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन दबा के ऑल पे प्रेस जरूर करें। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।